हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बियार बीड जो सका कंबाइंड टेस्ट होता है उसका 2022 का जब फॉर्म आया उसका पूरा डीटियल के साथ में बताने वाला हूं वीडियो आप लास तक देखें सारी बात मैं स्टेप बाई स्ट होता है भी एट का तो वह अभिलेबल है 25 अपरेल 2022 से वह फॉर्म अभिलेबल है सब के लिए वह जो भी फील करना चाहते है जो उसका ओफिसल वेबसाइट है वह मैं उसका लिक में डिसक्रिप्सिन में भी डाल दूगा वाह से आप जा सकते हैं वह फिर्म फॉर्म कर सकते ह है इसका छो फिर्माय तक है संतर में दो हुमि कर सकते हैं लेकिन इसको उसके लिए यहापको लेट चम रcakाई है वहरा है अधार में से किसमें किश मियह तक है यह इसका लेट की के साथ आप इस डेट में वी फांफिल कर सकते हैं एक अगर बात करें जो इंडरे Serious 09 9 जुन 2022 यह इशका डेट है इस कई डेड को एड्मितmern देस्ट होना यह हो न है वह है त्यून 2022 यह कटेस्ट का डेट विख कम इंटने और यह को इसको कि ऑंतर लुगिंगया है देम्हका इसके बाद अगा गजो सीट में करें 2022-23 का जो सहसन है उसके लिए कितने colleges है और कितने seats है तो उसमें आपको 330 colleges है इसमें जो seat है आपको 35,000 कितने के आसपास का seat है यह जो डाटा है इसके जो ऑफिसेल जो साइड है website वहाँ पर यह available है and test type का अगर बात के रहें तो उसमें जो questions रहेंगे वह 120 questions रहेंगे आप और यह जो टेस्ट है यह दो घंटे का टेस्ट होगा जो जो 120 questions है इसमें वह दो घंटे का होगा and questions कि अगर बात करें तो सारे जितने भी questions है वह सब एक नमबर के होंगे and इसमें कोई भी negative marks 8 नहीं होगा so 120 का question का मतलब है 120 नमर के आपके टेस्ट होंगे जो की दो घंटे के लिए होंगे और क्वालिफाइंग का जो क्राइटेरिया है वह जन्रल जो कैटेगरी यह उसके लिए minimum 35 परसन आपको मार्स लाना है जो रिजर्व जो किलास है जैसे SCST OBC and PWD वो भी उसका मीनिमें वह आपका थार्टी परसन मार्स आना चाहिए तो यह थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया बिहार कंबैंड बीएड इंट्रेन स्टेश जो होता है उसका सारी बात है स्टेप बाद स्टेप उमीद करते हो आपको अच्छा लगा अच्छा लगा आप हमारे चैनल सुस्क्राइब किए लाइक एंड शेयर किए इस वीडियो को यतना हो सके